मित्रों, कहावत है कि जो जड़ी बूटियाँ बहुत दुर्लभ होती हैं, बहुत ही मूल्यवान होती हैं, वो बहुत छुपी रहती हैं और बहुत कम मात्रा में होती हैं। उससे भी कम खोजी होते हैं जो उनको ढूँढने में समर्थ होते हैं। लेकिन उपयोग करने वालों की संख्या करोड़ों में होती है। सब चाहते हैं कि उनको मिल जाए। आज से कुछ दिन पहले 10 मई को 10 मई 2021 को मैंने विमला तुलसी की पहचान पार्ट वन डाला था, जिसको दो लाख तिरपन हज़ार नौ सौ बयासी लोगों ने देखा। विमला तुलसी की पहचान पार्ट टू मैंने 29 मई 2020 को डाला, जिसको तेरह हज़ार दो सौ छत्तीस लोगों ने देखा। और सभी लोगों की रिक्वेस्ट पर कुछ लोगों ने बोला कि आप पहचान बता दें, तो मैंने 16 पहचान के साथ में पार्ट थ्री विमला तुलसी की 16 पहचान 4 जुलाई 2021 को डाला, जिसको 14,144 लोगों ने देखा। दुर्भाग्य से बरसात आ गई और इस उल्लास नदी में लगभग 22 फीट पानी ऊपर से गुजरा। ऊपर से आप देख रहे हैं सहाट की तरफ जाने वाला ब्रिज, आमी बल्ली की तरफ जाने वाला ब्रिज। यहीं से मैंने उल्लास नदी नदी के किनारे से वो पौधा दिखाया था। आज वो पौधा मुझे मिल नहीं रहा है, क्योंकि मैंने उल्लास नदी का उसमें जिक्र कर दिया था इन वीडियोस में, और मैंने लोकेशन भी दे दिया था, जिसके कारण बहुत सारे लोग विमला तुलसी को उखाड़ कर ले गए। जिनको ज़रूरत थी 40 पत्तों की, वो पेड़ के पेड़ यहाँ से उखाड़ के ले गए। अब बहुत मुश्किल है यहाँ पर विमला तुलसी का मिलना। तो ये विमला तुलसी बहुत ही अति दुर्लभ थी। मित्रों, अब आप अपनी अपनी जंगलों में जहाँ पहाड़ी का एरिया है वहाँ पर जिनको ज़रूरत है वो ढूंढ लें। मैं उनकी कोई सहायता नहीं कर सकता। वैसे भी मेरी उम्र पैंसठ साल की हो गई है, फिर भी मैं आपकी सेवा कर रहा था, लेकिन मुझे नहीं मालूम था कि लोग इतने चालाक हैं कि वे मेरे लोकेशन की वजह से वो मेरे बहुमूल्य विमला तुलसी को उखाड़ उखाड़ के ले जाएंगे, जिनको ज़रूरत इतनी नहीं थी लेकिन वो ले गए।
तो विमला तुलसी को नष्ट होने के एक दो कारण हो गए। एक तो मैंने लोकेशन दे दिया, दूसरा कारण नदी में अधिक पानी आ गया बरसात के बाद में। देखो, ये जो आप देख रहे हैं, इसके जो है पाँच फीट तक ऊपर तक कचरा लदा हुआ था, इतना अभी भी पेड़ों पे लदे हुए हैं। इस पेड़ को देख सकते हैं, इस पर भी कचरा यहाँ तक पानी आ गया था। और जो बचे कुछ हैं मित्रों, ये जो काम चल रहा है यहाँ पर नदी के किनारे, ये किनारों को साफ़ कर रहे हैं, जिसकी वजह से बचे कुछ विमला तुलसी के पौधे भी गायब हो गए। तो मित्रों, अधिकतर मुझे बहुत सारे लोग फ़ोन करते रहते हैं और पूछते रहते हैं कि वो, मैंने बताया था बहुत दुर्लभ पौधा है वो वो पहाड़ियों में ही होता है, पत्थरों में ही होता है। मैंने बीज बहुत कई बार उनके बीज गमलों में बोकर देखे, लेकिन उगे नहीं। ये उल्लास नदी है, अगर किसी को ज़रूरत हो तो यहाँ के किनारे पर देख ले, उन्हें मिल जाता तो उनका भाग्य है, मैं उनकी कोई सहायता नहीं कर सकता। तो मित्रों, मैंने ये जानकारी दी कि कभी-कभी ज़्यादा स्पष्ट बोलने से नुकसान हो जाता है। मेरी बिमला तुलसी का नुकसान हो गया। ये नदी के उस पार आमी बल्ली की तरफ की बिल्डिंग है, वो ब्रिज है जिस पे कि लोकल ट्रेन कसारा तक जाती हैं। तो मित्रों, मैं क्षमा चाहूँगा, बहुत दिन के बाद आया, क्योंकि मैं दूसरे चैनल पर कुशवाहा बोसन ग्रांडपा जो शिपिंग का है, मैं उसमें लगभग दो सौ छिहत्तर आज तक वीडियो डाल चुका हूँ, जो सभी शिपिंग वालों का के लिए महत्वपूर्ण है। फायर ब्रिगेड और अपने scouts, coast guard, navy, shipping, उनके लिए। तो मित्रों, ये मेरा चैनल आपको अच्छा लगे तो जानकारी दें। मित्रों, एक लाख पच्चीस हज़ार मेरे सब्सक्राइबर हो गए हैं। अब मैं इसको चैनल को किसी को हैंडओवर करना चाहता हूं कि मैं आप जंगलों में घूम नहीं सकता, तो कोई चाहे तो मेरे इस चैनल को ले सकता है और इसे बढ़ाना है तो बढ़ा सकता है। इसी के साथ नमस्कार, नेत्रपाल दुर्गादास कुशवाहा, कल्याण।